हेलो एवरीवन, आज हम जानेंगे SSC stenographer दो हज़ार बाईस का जो रिसेंटली preference form out होने वाला है और अभी कल ही आपकी फाइनल वैकेंसीज आउट हुई हैं, जो कि काफ़ी अच्छी वैकेंसीज हैं, यू या तो यूँ कहें बम्पर वैकेंसीज हैं। जी हाँ दोस्तों, ऑलमोस्ट फोर थाउजेंड वैकेंसीज हैं, जिसमें कि around thirty five hundred plus आपकी ग्रेड डी में है और ऑलमोस्ट फोर हंड्रेड वैकेंसीज जो हैं आपकी ग्रेड सी में है। तो दोस्तों, इस वीडियो में आज हम जानेंगे कि अगर आपको delhi posting चाहिए, जी हाँ दोस्तों, अगर आपको delhi posting चाहिए तो आपको किन डिपार्टमेंट्स को preference form में टॉप पर रखना चाहिए, साथ ही साथ क्या उनमें ग्रेड सी के कौन से डिपार्टमेंट होंगे और ग्रेड डी के कौन से डिपार्टमेंट होंगे, किस डिपार्टमेंट में आपको चौबीस सौ ग्रेड डी पे मिलेगा और किस डिपार्टमेंट में आपको बयालीस सौ और छियालीस सौ ग्रेड सी में मिलेगा, ये सब जानेंगे पूरा इस वीडियो में। लेकिन अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आगे भी ऐसे ही इंफॉर्मेशनल वीडियोस आपको मिलती रहें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कौन कौन से हैं वो डिपार्टमेंट्स जो आपको दिल्ली में पोस्टिंग दिलाएंगे और लाइफ टाइम पोस्टिंग दिल्ली में दिला सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम जानेंगे ग्रेड डी के बारे में। तो दोस्तों, ग्रेड डी में सबसे पहले आपका डिपार्टमेंट आता है A F H Q. जी हाँ दोस्तों, आर्म्ड फोर्सेज हेडक्वार्टर, जिसे हम मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के नाम से भी जानते हैं। ये ऐसा डिपार्टमेंट है जो कि आपको लाइफ टाइम पोस्टिंग जो देगा वो आपको दिल्ली में ही देगा, जो कि आर्मी के हेडक्वार्टर्स होते हैं दिल्ली के अंदर, उनके अंदर ही आपको पोस्टिंग मिलेगी और लाइफ टाइम ये पोस्टिंग रहने वाली है ग्रेड डी में। और जो ग्रेड डी में इसका जो पे स्केल है वो है आपका चौबीस सौ, यानी twenty four hundred grade pay. वहीं दोस्तों, इसके बाद हम बात करेंगे नेक्स्ट जो डिपार्टमेंट है वो है MEA, यानी मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स, जिसे हम विदेश मंत्रालय बोलते हैं। और कहीं ना कहीं जितने भी बच्चे जो स्टेनोग्राफर की तैयारी करते हैं उनका सबसे, जिसे कहते हैं मोस्ट फेवरेट, या फिर यूँ कहें एस्पिरेशनल एकदम, जिसके लिए बच्चे कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, ये उन डिपार्टमेंट्स में से एक है MEA. तो दोस्तों, MEA में भी आपको चौबीस सौ पे स्केल ही मिलता है ग्रेड डी में, और ये भी आपको पोस्टिंग जो देता है लाइफ टाइम दिल्ली में देता है। बट दोस्तों, इसका एक फंडा ये भी है कि अगर आपकी रैंकिंग थोड़ा आगे पीछे है तो आपको इसके जो रीजनल पासपोर्ट ऑफिसेज होते हैं जो कि दिल्ली के बाहर हैं, उसमें भी आपको पोस्टिंग मिल सकती है। तो इसलिए आप चाहें तो इसको ऑप्ट भी कर सकते हैं और स्किप भी कर सकते हैं, ये आपका खुद का फैसला होने वाला है। वहीं दोस्तों, इसके बाद हम आते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया पर। दोस्तों, अगर आप वर्क कल्चर वाइज बात करें और प्रमोशनल एस्पेक्ट्स के बारे में बात करें तो आपके लिए ई सी आई यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया काफ़ी अच्छा डिपार्टमेंट होने वाला है ग्रेड डी के लिए। और दोस्तों इसके बाद आता है सभी बच्चों का मोस्ट फेवरेट D O P T, या दोस्तों department of personnel and training. दोस्तों जो department of personnel and training यानी D O P T है, इसकी लाइफ टाइम पोस्टिंग जो होती है वो दिल्ली में होती है और ये कई सारी मिनिस्ट्रीज़ में, अलग अलग मिनिस्ट्रीज़ में आपको पोस्टिंग प्रोवाइड करवाता है, स्पेशली ग्रेड डी के लिए। ग्रेड सी में D O P T की वैकेंसीज नहीं होती है। और दोस्तों इसका भी जो पे स्केल है वो भी चौबीस सौ पे स्केल है। बस इसमें आपको ये फ़ायदा है कि आपको अलग अलग मिनिस्ट्रीज़ में काम करने का मौका मिलता है और आपकी लाइफ टाइम जो पोस्टिंग रहने वाली है वो दिल्ली में ही रहने वाली है। आपका ट्रांसफ़र तो होगा बट दिल्ली के बाहर नहीं होगा। वहीं दोस्तों इसके बाद हम आते हैं रेलवेज़ पर। जी हाँ दोस्तों, जो रेलवेज़ डिपार्टमेंट है ये बहुत अच्छा डिपार्टमेंट है क्योंकि इसका जो प्रमोशन है वो काफ़ी तेज़ी से होता है किसी और डिपार्टमेंट के कंपैरिजन में। इसमें आप डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम दे करके बहुत तेज़ी से अपने करियर की ग्रोथ कर सकते हैं। इसलिए अगर आप दिल्ली में पोस्टिंग चाहते हैं और साथ में प्रमोशन अच्छा चाहते हैं तो आप रेलवेज़ को ऑप्ट कर सकते हैं अपने preference form पर। वहीं दोस्तों इसके बाद आते हैं हम C B D T. C B D T यानी कंसर्न ओ सॉरी C B D T आपका जो है central board of direct taxes. यहाँ दोस्तों C B D T यानी इनकम टैक्स का जो डिपार्टमेंट है, इसमें भी आपको delhi posting मिल सकती है, बट दिल्ली में आप जगह पोस्टिंग चाहते हैं तो C B D T को अपने preference form में नीचे की ओर रखें, क्योंकि C B D T में क्या है, दिल्ली में पोस्ट तो हैं बट इतनी नहीं है कि आपको ईजिली ये डिपार्टमेंट दिल्ली में मिल जाए, इसलिए आप इसको चाहे तो इग्नोर भी कर सकते हैं। वहीं दोस्तों इसके बाद आता है C G D A, controller general of defence accounts. या दोस्तों इस डिपार्टमेंट को अगर आप चूज़ करेंगे तो आपको दिल्ली में पोस्टिंग मिल सकती है और इस बार ऑलमोस्ट ट्वेंटी नाइन वैकेंसीज, इसकी टोटल वैकेंसीज में से ट्वेंटी नाइन वैकेंसीज दिल्ली में ही हैं, तो ये भी अच्छा चांस है आप सभी के लिए। अगर आप दिल्ली चाहते हैं तो आप इस डिपार्टमेंट को भी ऑप्ट कर सकते हैं। और एक बात और बताना चाहूँगा, जिस प्रकार से A F H Q ministry of defence है, उसी प्रकार से सी जी डी ए भी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर ही आता है। जो फैसिलिटीज़ आपको ए एफ एच क्यू में मिलेंगी वही फैसिलिटीज़ आपको सी जी डी ए में भी मिलेंगी। तो जिस बच्चे का ख्वाब है कि उसे मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में जॉब करना है या फिर उसका जो I card होता है उस पर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस लिखा हो, रक्षा मंत्रालय लिखा हो, तो वो सी जी डी ए को भी ऑप्ट कर सकता है ग्रेड डी के लिए। दोस्तों ये कुछ डिपार्टमेंट्स थे जो कि आपके ग्रेड डी के डिपार्टमेंट थे और आपको दिल्ली में ये पोस्टिंग दिला सकते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे ग्रेड सी के डिपार्टमेंट्स के बारे में। तो दोस्तों ग्रेड सी में ऑलमोस्ट तीन ही डिपार्टमेंट्स हैं जिनके बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा। वैसे तो इसमें दो चार डिपार्टमेंट्स और भी हैं बट इन तीन के बारे में बताना चाहूँगा। सबसे पहले आता है आपका इसमें आपका विदेश मंत्रालय, जिसे हम M E A बोलते हैं।
तो दोस्तों जो आपका MEA है, MEA में आपको forty six hundred grade pay की सैलरी बनती है आपकी, यानी आपका जो पे स्केल होगा फोर्टी सिक्स हंड्रेड होगा ग्रेड सी में। साथ ही साथ इसमें आपको आफ्टर टू और थ्री इयर्स फॉरेन पोस्टिंग भी मिलेगी, यानी अगर आप विदेश की जो पोस्टिंग है आप वो चाहते हैं तो आपको वो भी इसमें मिल जाती है ग्रेड सी पर। और साथ ही साथ दोस्तों इसका जो कट ऑफ है वो भी काफ़ी हाई रहता है। तो अगर आपके मार्क्स वन फिफ्टी और वन फिफ्टी फाइव प्लस हैं तभी आप इसको अपने ग्रेड सी की लिस्ट में preference form में टॉप पर रखें। लेकिन अगर आपको delhi posting चाहिए तो आप MEA को ले तो सकते हैं, बट इसमें यह है कि आपको कुछ सालों बाद विदेश जाना पड़ेगा। अगर आप लाइफ टाइम पोस्टिंग चाहते हैं दिल्ली में तो आप ए एफ एच क्यू को चूज़ करें, क्योंकि ए एफ एच क्यू जो है वो लाइफ टाइम पोस्टिंग दिल्ली में देता है, प्लस इसका भी pay scale forty six hundred grade pay का ही है। तो इसलिए आप इन दोनों डिपार्टमेंट्स को दिल्ली की पोस्टिंग के लिए चुन सकते हैं। बट अगर आप परमानेंट delhi posting चाहते हैं तो आप ए एफ एच क्यू को चूज़ कर सकते हैं। वहीं दोस्तों जो मैंने जितने भी डिपार्टमेंट्स ग्रेड डी में बताए उन सभी का पे स्केल ट्वेंटी फोर हंड्रेड है। और इधर जो मैंने दो डिपार्टमेंट बताए आपको MEA और ए एफ एच क्यू, इनका जो पे स्केल है वो है forty six hundred grade pay, यानी आपकी जो सैलरी बनेगी almost eighty thousand per month की सैलरी होने वाली है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी आपका preference form भरने में और आपको delhi posting दिलाने में। तो अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आती है, आपके लिए हेल्पफुल होती है, तो आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं, फिर मिलेंगे कुछ नई इन्फॉर्मेशन के साथ कुछ नई वीडियोज़ में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।